नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ रवि कौशल और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक। बीते दिनों सीएसडीएस यानी Centre for Studies in Developing Societies और Common Cause ने भारत में पुलिसिंग को लेकर अपनी रिपोर्ट जारी की। ये रिपोर्ट भारत में पुलिस के संकट को भी दिखाती है। इसी मुद्दे पर बात करने के लिए हैं हमारे साथ फॉर्मर डीजीपी विभूति नारायण राय जी। अ, सर, आप रिपोर्ट से रूबरू हुए हैं। रिपोर्ट अपने बारे में जो है कई चौंकाने वाले फैसले मतलब खुलासे करती है। ये भी कह रही है कि मुसलमान जो है अ, पुलिस वाले मानते हैं कि मुसलमान जो है प्राकृतिक तौर पर अपराधी हैं। ये भी मानती है कि जो है गोहत्या के बाद में होने वाली हिंसा जो है वो भी जो है जायज़ है। रिपोर्ट को कैसे देखें सर? क्या हमारी पुलिस बुनियादी तौर पर सांप्रदायिक है?
देखिए CSDS की जो अभी रिपोर्ट आई है, जो सर्वेक्षण उन्होंने किया है, वो मेरे लिए कम से कम किसी भी तरह से चौंकाने वाला नहीं है। अगर इस सर्वेक्षण को आप मोटे मोटे तौर पर बांट के देखें तो इसे दो टुकड़ों में बांटा जा सकता है। पहला भाग तो पुलिस की जो पुलिस के सामने जो संसाधनों की कमी है, <clears throat> देर तक काम करने वाले घंटे हैं, या उनके अंदर अपने अपने पेशे को लेकर के असंतोष और जिसे आप कह सकते जैसे वो एक बड़े तादाद में पुलिसकर्मियों ने पुलिस की नौकरी छोड़ करके अगर दूसरी कोई नौकरी मिल सके उसमें जाने की इच्छा जगाए, जताई है, तो एक तो उसका पक्ष ये है। लेकिन दूसरा पक्ष है जो उनके बेसिकली उनके सोच, उनकी समझ और कानून, कायदा, संविधान, इन सबको ले करके उनके मन में कितना सम्मान है, इन सारे इन पक्षों को छूती है। मैं समझता हूँ कि दोनों महत्वपूर्ण है। मैं ये नहीं कहता कि संसाधनों की कमी और जो पुलिसकर्मियों के लिए जिस तरह से जो बुनियादी मानवीय सुविधाएँ उनका भी अभाव, ये महत्वपूर्ण नहीं है। ये तो निश्चित रूप से बहुत महत्वपूर्ण है। और अगर हम बुनियादी मानवीय सुविधाएँ भी नहीं दे सकेंगे तो हम कोई सभ्य और प्रोफेशनल पुलिस संगठन की कल्पना भी हमें नहीं करनी चाहिए। लेकिन मेरा सोचना है कि संसाधनों से ज़्यादा ज़रूरी है पुलिस का मन बदलना। ये दुर्भाग्य से बहुत ही सबसे ज़्यादा उपेक्षित अगर पूरे उस पुलिस पर जब भी कोई विमर्श होता है, इसमें ख़ास तौर से जब पुलिस की टॉप लीडरशिप विमर्श करती है या पॉलिटिकल लीडरशिप जिसे फैसले करने होते हैं, मसलन जब आप पुलिस के मॉडर्नाइजेशन की बात करते हैं तो पुलिस की मॉडर्नाइजेशन से आपका मतलब होता है कि पुलिस को ज़्यादा बेहतर हथियार दे दिए जाएँ, ज़्यादा बेहतर ट्रांसपोर्ट दे दिया जाए, कम्युनिकेशन के साधन ज़्यादा बेहतर उपलब्ध करा दिए जाएँ।
पुलिस कर्मियों के लिए घर बना दिए जाएं, तो मॉडर्नाइजेशन का सारा अच्छा, ये सिर्फ इसी सरकार जो इस समय सरकार है सिर्फ उसी की दिक्कत नहीं है, पुरानी सरकारों में भी पुलिस मॉडर्नाइजेशन का मतलब यही समझा जाता था। मुझे लगता है कि पुलिस मॉडर्नाइजेशन का ज़्यादा प्रासंगिक और ज़्यादा जो वैध अर्थ होना चाहिए वो होना चाहिए उनकी मानसिकता में बदलाव। दुर्भाग्य से देखिए, ये एक बहुत दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति है कि आज जो पुलिस तंत्र है ये 1860 के दशकों में जो कानून बने थे, जैसे पुलिस एक्ट था, आईपीसी, सीआरपीसी, एविडेंस एक्ट, ये सारे जो कानून बने उन पर आधारित ये एक आधुनिक संस्था के तौर पर जो पुलिस आज हम देखते हैं विकसित हुई थी। ये एक खास तरह की ज़रूरतें, जो सामयिक ज़रूरतें थीं, उस समय के जो प्रभु वर्ग थे, जो रूलर्स थे, उनकी जो ज़रूरतें थीं उनको पूरा करने के लिए ये सारी ये पूरी संस्था बनी थी और इसने बखूबी अपनी जिम्मेदारी निभाई। अठारह सौ साठ से लेकर के उन्नीस सैंतालीस यानी लगभग नब्बे सौ साल तक इन्होंने उनका शासन मजबूती के साथ इस उपमहाद्वीप में टिका रहा, इसमें मदद की। लेकिन ये क्या आपको चकित नहीं करता कि उन्नीस सौ सैंतालीस में जब देश आज़ाद हुआ, हमारे ज़्यादातर जो रूलर्स थे, ज़्यादातर मुख्यमंत्री, मंत्री, यहाँ तक प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू, ये सभी के सब पुलिस की जातियों के शिकार रह चुके थे। स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे ज़्यादातर लोग, अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ाइयों में इन्होंने हिस्सा लिया था, सड़कों पर लाठियाँ खाई थी, पुलिस ने दूसरे तरह के तमाम जुल्म इनके साथ किए थे। तो क्या इनसे ये अपेक्षा नहीं की जानी चाहिए थी कि ये पुलिस का बुनियादी चरित्र बदलते और उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद हमें एक ऐसी पुलिस देते जो ज़्यादा सभ्य होती, जो नागरिकों की मित्र होती, जो संविधान को ठेंगे पे नहीं रखती, जिसके लिए कानून कायदा कानून कायदे का कोई अर्थ ना हो, ऐसी पुलिस क्या उन्हें नहीं देनी चाहिए थी? उन्होंने क्यों नहीं दी? इस पर कभी गंभीरता से सोचें कि हमारे उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद के शासकों ने भी एक सभ्य पुलिस बनाने की ज़रूरत क्यों नहीं समझी। तो इन सब का, पुलिस का पूरा आचरण ऐसा बनाना कि हाशिए पे पहुँचे हुए लोग जो सबसे ज़्यादा उसके संपर्क में आते हैं वो उसे अपना दोस्त समझें, इसके लिए ज़रूरी था कि उन्हें एक बेहतर प्रशिक्षण दिया जाता। दुर्भाग्य से प्रशिक्षण हमारा हथियार और कवायद और फील्ड क्राफ्ट और फील्ड इंजीनियरिंग और टैक्टिक्स, यही सारी चीज़ें हमारे लिए प्रशिक्षण हैं। तो ये इससे बात बनेगी नहीं। ये जो सी CSDS की रिपोर्ट आई है, मैं समझता हूँ कि जो उसका पहला पक्ष है जिसमें कि वो संसाधनों की कमी की बात करते हैं, उस पर तो ध्यान हमारा जाना ही चाहिए, लेकिन हमारा ज़्यादा ध्यान दूसरे पक्ष पे जाना चाहिए जो पुलिस की, पुलिस के दिमाग से संबंधित है, पुलिस के सोचने की प्रक्रिया से संबंधित है। आप देखिए, माइनॉरिटीज़ के साथ जो हमारा व्यवहार है, जो इन्होंने इस रिपोर्ट में भी आया कि एक बहुत बड़ा तबका पुलिसकर्मियों का ये मानता है कि मुसलमान अपराध के लिए स्वाभाविक रूप से प्रेरित होते हैं, लालायित होते हैं।
और यही इसी का थोड़ा और विस्तार दे दीजिए तो जब कोई सांप्रदायिक हिंसा की घटना होती है तो पुलिसकर्मी आमतौर से मान लेता है कि ये दंगा मुसलमानों ने शुरू किया होगा और इस दंगे को ख़त्म करने का एक ही तरीका है कि मुसलमानों के साथ सख्ती की जाए। जब सरकार कहती है कि भाई सख्ती से दंगा कुचलो तो वो संदेश ये जाता है कि मुसलमानों के साथ सख्ती करो। बहुत सारे मामलों में अगर आप जी, हाशिमपुरा इसका सबसे बड़ा उदाहरण है।
आप भी हाशिमपुरा के साथ
देखिए, हाशिमपुरा में क्या हुआ? हाशिमपुरा में सिर्फ इसी जिसे आप कह सकते हैं कि यही यही सोच उसके पीछे थी जिसमें पीएसी बयालीस मुसलमानों को उठा के ले गई। आप सोचिए दुनिया के किसी भी सभ्य समाज में अगर ऐसी घटना हुई होती तो कितने सर कट गए होते, कितनी सरकारें गिर गई होती। हमारे यहाँ कुछ नहीं हुआ। बयालीस लोग ले जाए गए, मार दिए गए, बीस पच्चीस साल तक मुकदमे चलते रहे, कोई छूट गया, कोई अपराधी, कोई अभियुक्त मर गया। बड़े मुश्किल से अभी जा कर के जब वो अपने सेशंस कोर्ट से छूटे तो हाई कोर्ट में एक दो साल लड़ झगड़ कर किसी तरह उन्हें कुछ को सज़ा मिल पाई है। लेकिन इस तरह की बहुत सारी घटनाएँ, उन्नीस सौ चौरासी कैसे दिल्ली जैसे शहर में हो सकता था? अगर पुलिस सचमुच संवेदनशील होती और अपने कर्तव्यों के प्रति संवेदनशील, जो रूलर्स हैं उनके प्रति नहीं है। आपके लिए एक संविधान है जो आपकी सबसे पवित्र किताब है, जो आईपीसी या सीआरपीसी आपके लिए बाइबल और गीता की तरह होनी चाहिए, जो आपके हर समय आपके झोले में होनी चाहिए, वो आपके लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण थी। लेकिन वो उसका हमने उसे नज़रअंदाज किया। बल्कि नजर, अच्छा कई बार तो लोग ये कह समझाने की कोशिश करते हैं कि हमने नज़रअंदाज इसलिए किया ताकि जो रूलर्स हैं उस समय को हमसे खुश हो जाएं। मेरा मानना है कि ये भी सही है, बहुत सारे मामलों, बहुत सारे मौक़ों पर जो सत्ता सत्ताधारी दल है उसको खुश करने के लिए भी होता है, लेकिन बहुत सारे मामलों में तो हम खुद इसी में विश्वास करते हैं। जैसे जो गौ गौरक्षकों को लेकर के जो सवाल पूछा गया तो उसमें तो ये कोई सत्ताधारी पक्ष की ज़रूरत ही नहीं किसी पार्टी की। आप खुद ही विश्वास करते हैं कि अगर गोकशी करते हुए कोई मुसलमान पकड़ा जाएगा या गाय की तस्करी करते तो भीड़ उसे मार देती है, तो, तो बड़ा स्वाभाविक है, ये तो बहुत सहज है। अगर आप इसमें विश्वास करते हैं तो फिर आपको कोई ज़रूरत नहीं है कि कोई रूलिंग पार्टी किस शेड की है, वो खाकी का पहनती है या सफ़ेद पहनती है, इसका कोई मतलब नहीं रह गया। तो इसी तरह स्त्रियों को लेकर के क्या आपसे कोई मुख्यमंत्री या सरकार थोड़ी नहीं कहती है कि स्त्रियों के साथ आप थानों में दुर्व्यवहार करें। अगर आपकी अपनी सोच इस तरह की है और उस सोच को बदलने का कोई बहुत गंभीर प्रयास नहीं किया गया है तो आप जो काम करते हैं उसको सहज रूप से स्वाभाविक और सही भी मानते हैं, उसमें किसी सत्ता पार्टी की ज़रूरत नहीं है। तो मुझे लगता है कि हमको दो चीज़ें इस रिपोर्ट को पढ़ते हुए मुझे बहुत महत्वपूर्ण लग रही थी। एक तो हमारा प्रशिक्षण है, और ये दुर्भाग्य है कि पुलिस में सबसे ज़्यादा उपेक्षित अगर कोई क्षेत्र है तो प्रशिक्षण है।
एक सिपाही जो अट्ठारह उन्नीस साल या बीस साल की उम्र में आता है, अगले पचपन, अट्ठावन या साठ साल तक वो आपकी फोर्स का हिस्सा रहता है। उसको आठ नौ महीने की ट्रेनिंग के अलावा कभी पूरी ज़िंदगी वो किसी ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशन में जाता ही नहीं। और जो आठ नौ महीने उसकी ट्रेनिंग होती है, वो क्या ट्रेनिंग होती है? उस ट्रेनिंग में आप उसे बंदूक चलाना सिखा देते हैं, सीधा खड़ा होना सिखा देते हैं, सावधान विश्राम करना सिखा देते हैं, कानून की बहुत सतही सी जानकारी आप उसे दे देते हैं आईपीसी सीआरपीसी की, बाकी तो उसका कुछ नहीं बदलता। वो जिस तरह की दुर्भावनाएँ और जिस तरह की प्रेजुडिसेस ले करके अपने समाज से आया था, वो सब का सब उसके साथ चलती हैं और अगले साठ साल, जब तक वो साठ साल का नहीं हो जाता तब तक वो चलती रहती हैं। तो मेरा अपना इसी तरह आईपीएस अफसरों को देखिए, आईपीएस अफसरों की दो ढाई साल की ट्रेनिंग होती है, उसके बाद ज़्यादातर आईपीएस अफसर किसी दूसरे ट्रेनिंग इंटरवेंशन से, किसी दूसरे प्रशिक्षण के हस्तक्षेप से होके नहीं गुजरते। और वहाँ भी नेशनल पुलिस एकेडमी जहाँ उन्हें ट्रेनिंग देती दी जाती है, वहाँ पर अगर आप उनका करिकुलम देखें तो ज़्यादा हिस्सा, साठ से सत्तर प्रतिशत हिस्सा जो है वो फिजिकल ट्रेनिंग और वेपन ट्रेनिंग और टैक्टिक्स और फील्ड क्राफ्ट और फील्ड इंजीनियरिंग, इन सबसे जुड़ा होता है। <clears throat> उसमें बहुत छोटा हिस्सा का
क्या सोशल पुलिसिंग इसमें इन्वॉल्व नहीं है?
सोशल पुलिसिंग बराए नाम इन्वॉल्व है। अच्छा, सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि हमने जो एक बुनियादी गलती कर रखी है, <clears throat> वो चाहे सिपाहियों की ट्रेनिंग हो या चाहे आईपीएस अफसरों की ट्रेनिंग हो या जो बीच के अफसरान हैं उनकी ट्रेनिंग हो, हमने ट्रेनर के तौर पे पुलिस अफसरों को ही चुन रखा है। जैसे उत्तर प्रदेश में तो ये दुर्भाग्य है कि जिस अधिकारी को सज़ा देनी होती है उसको आप ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशन में भेज देते हैं। <clears throat> नेशनल पुलिस एकेडमी में तो कम से कम एक बेहतर सिलेक्शन होता है और बेहतर ऑफिसर्स आते हैं, वहाँ के डायरेक्टर या असिस्टेंट डायरेक्टर वगैरह एक अच्छे आईपीएस अफसर होते हैं, लेकिन उनकी लिमिटेशन होती है। वो एक ख़ास तरह का पूरी की पूरी उनकी मानसिकता पुलिस में आने के बाद बनती है, उसी मानसिकता को जा कर के अपने कैडेट्स को और अपने प्रोफेशनल्स को सिखाते हैं। मेरा अपना मानना है कि ट्रेनिंग में आपको ज़्यादा सोशल साइंटिस्ट, आपको ज़्यादा एजुकेशनिस्ट, एक्टिविस्ट, आपको ज़्यादा जो लोग पत्रकारिता से जुड़े हुए हैं, एनजीओ से जुड़े हुए हैं, सिविल सोसाइटी के मेंबर्स हैं, उनसे इंटरेक्शन कराना चाहिए। वो दुर्भाग्य से नहीं कराते। अगर आप नेशनल पुलिस एकेडमी हैदराबाद का की जो गेस्ट फैकल्टी की एक लिस्ट आप ज़रा सर्वे करें तो आप पाएंगे उसमें बराए नाम एक दो परसेंट ऐसे लोग आएंगे जिनको आप एक्टिविस्ट कह सकते हैं ना, जिनको आप सिविल राइट्स में, ह्यूमन राइट्स में, जेंडर इश्यूज़ पर सोचने वाला कह सकते हैं। ज़्यादातर तो वो, वो या तो रिटायर्ड पुलिस वाला है या जो सर्विंग पुलिस ऑफिसर है, तो उसकी अपनी लिमिटेशन है। वो कुछ चीज़ें तो सिखा सकता है, जो प्रोफेशनल चीज़ें हैं उनके बारे में तो थोड़ी बहुत ट्रेनिंग दे सकता है, लेकिन हमारा ज़्यादातर हमारे ज़्यादातर जो दुनिया है वो बाहर से इंटरेक्शन से जुड़ी हुई है ना। आप सम, समाज के कमज़ोर वर्गों से कैसे करते हैं, फिर साइंस में, टेक्नोलॉजी में, फोरेंसिक साइंस में इतने बड़े परिवर्तन हो रहे हैं कि उनसे उनसे परिचित कराना ये पुलिस ऑफिसर जो ट्रेनर्स के तौर पे आते हैं उनके लिए थोड़ा मुश्किल है, हाँ उनके लिए थोड़ा मुश्किल है।
वो भी अनभिज्ञ है।
तो एक तो ट्रेनिंग को हमें महत्व देना चाहिए और हर रैंक पर, सिपाही से लेकर के और डायरेक्टर जनरल तक, हर रैंक पर हर तीन चार साल के बाद एक ट्रेनिंग इंटरवेंशन होना चाहिए। ख़ास तौर से जो लोग कम्युनल वायलेंस जैसी सिचुएशन से होके गुजरते हैं उनको तो फ़ौरन आपको डी एडिक्ट करना पड़ेगा। तो कम्युनल वायलेंस में जा करके वो महीने दो महीने जब वो एक आदमी ड्यूटी देता है तो खुद उसके दिमाग में बहुत तरह तरह के प्रेजुडिसेस आ जाते हैं। वो वी और दे में बात करना लगता है, उसके लिए जो अल्पसंख्यक है वे वे हैं और जो बहुसंख्यक है वे हम हैं। तो ये हम और वे वाले सिंड्रोम से उसे मुक्त कराने के लिए मेरा अपना मानना है कि जैसे ही कोई किसी कम्युनल राइट सिचुएशन से पंद्रह दिन, बीस दिन, एक महीने होके गुजरा हो, उस अधिकारी को या उस जवान को बाहर निकालना चाहिए और उसको सोशल साइंटिस्ट के बीच में, समाज वैज्ञानिकों के बीच में बैठा करके उसको इस सिंड्रोम से मुक्त कराना चाहिए। तो एक तो ट्रेनिंग बहुत महत्वपूर्ण है। दूसरे जो मेरा अपना सोचना है कि अकाउंटेबिलिटी बहुत ज़रूरी है। एक प्रोफेशनल और आर्म्ड ऑर्गेनाइजेशन, एक ऐसे ऑर्गेनाइजेशन में जिसके पास हथियार हैं, जिसको कानून ने बहुत ज़्यादा असीमित अधिकार दे रखे हैं। मतलब भारत जैसे समाज में तो एक पुलिस वाला चाहे तो किसी की ज़िंदगी बर्बाद कर सकता है, बावजूद एक इंडिपेंडेंट जुडिशरी और सारे प्रेस और सबके बावजूद आप अक्सर पाते हैं, अक्सर पाते हैं कि दस साल, बारह साल, चौदह साल एक आदमी जेल में रहा और उसके बाद अदालत ने उसे छोड़ दिया। तो लेकिन जो चौदह साल उसके बेशकीमती खर्च हुए जेल में, वो कौन लौटाएगा? तो हमारे लिए बहुत ज़रूरी है कि हम एक अकाउंटेबिलिटी का इनबिल्ट सिस्टम बनाएं, खासतौर कम्युनल वायलेंस सिचुएशंस में।
सर, जब आप बात करें अकाउंटेबिलिटी की तो रिपोर्ट जो है एक का जो एक हिस्सा है वो कांस्टेबलरी को लेकर भी सवाल कर रहा है। वो ये कह रहा है कि आपका जो है पुलिस जो है वो एक तो बहुत ज़्यादा हायरार्किकल है और कांस्टेबलरी को क्वेश्चन इस तरीके से करता है कि, और हमने इसका देखा भी कि जयपुर में एक केस था कि जो है Mob Lynching का एक व्यक्ति है, उसको जो है छः घंटे तक पुलिस जो है इधर उधर ही ले गई और अस्पताल नहीं ले गई और वो दम तोड़ देता है। तो अगर मैं बहुत स्पष्ट शब्दों में आपसे समझना चाहूँ तो कांस्टेबलरी का जो ये पूरा इशू है और यही वो सेक्शन है जिस जो बड़े तबके से डील करता है, इस इस इशू को कैसे दुरुस्त किया जाए?
देखिए, जब मैं अकाउंटेबिलिटी की बात कर रहा हूँ तो जाहिर है कि पुलिस के हर वर्क की अकाउंटेबिलिटी की बात कर, उसमें कांस्टेबल्स भी है, हेड कांस्टेबल्स भी है, सब इंस्पेक्टर हैं, डिप्टी एसपी है, एसपी है, डीजी है, ये सारे रैंक्स जो है, रैंक स्ट्रक्चर तो एक मजबूरी है, हायरार्की तो एक मजबूरी है यूनिफॉर्म फोर्स में, क्योंकि एक सब कुछ करने के बाद भी हमें एक ऐसा डिसिप्लिन्ड और ट्रेंड समूह चाहिए जो ज़रूरत पड़ने पर, हुक्म देने पर वो अपनी जान दे सके। ये एक स्वाभाविक सी, ये कोई भी साधारण समूह ये नहीं कर पाएगा। पुलिस की नौकरी इस तरह की है, पुलिस से अपेक्षाएं इस तरह की हैं, बहुत सारे जोखिम भरे स्थितियों में आपको कूदना पड़ता है। तो उस समय तो आपको एक ज़रूरी है कि एक ऐसा डिसिप्लिन्ड और ट्रेंड आपको एक ऑर्गेनाइज्ड ग्रुप मिले जो आदेश पर ये सब करने के लिए तैयार हो। लेकिन इसके साथ ही साथ ये भी है कि अगर हम अकाउंटेबिलिटी को इनबिल्ट करेंगे, ज़ाहिर है आपने कांस्टेबल्स का ज़िक्र किया कि वो कांस्टेबल ज़्यादा हैं, मतलब अगर आप पिरामिड देखेंगे तो पिरामिड में सौ सिपाहियों के बरक्स जा कर के आठ दस उनके अफसर मिलेंगे, जो हेड कांस्टेबल से लेकर के और डीजी तक रैंक में अगर आप जोड़ें तो वो ज़्यादा है, उनका ज़्यादा एक्सपोजर है, उन्हें ज़्यादा ट्रेनिंग की ज़रूरत है। और अकाउंटेबिलिटी तो हर रैंक के लिए ज़रूरी है, उनके लिए भी ज़रूरी है, उनके लिए ज़्यादा अगर वो उनका एक्सपोजर ज़्यादा है तो अकाउंटेबिलिटी भी उनके लिए सख्त होनी चाहिए। सबसे बड़ी दिक्कत है ना कि अब मैं जैसे मुझे एक फेलोशिप मिली कम्युनल वायलेंस की सिचुएशन में पुलिस को लेकर क्या परसेप्शन, इस पर मैं काम कर रहा था। मैंने उसमें ये तलाशने की कोशिश की कि अच्छा उस ज़माने ये मुझे उन्नीस सौ चौरानवे में ली थी, तो उन्नीस सौ चौरानवे तक जो बड़े बड़े जिसे कहते हैं कम्युनल सिचुएशंस आई थी, जिनमें उन्नीस सौ चौरासी का दिल्ली था, उन्नीस सौ बानवे का बाबरी मस्जिद डिमोलिशन था, उन्नीस सौ तिरानवे का बम्बई वो था, उन्नीस सौ उनहत्तर में अहमदाबाद था, जबलपुर का सबसे पहला, आप उन्नीस सौ इकसठ का आज़ादी के बाद का पहला बड़ा राइट जो है, हाँ सबसे शुरुआती जो सबसे पहला राइट था उन्नीस सौ इकसठ में।
हम्म, सबसे बड़ा दंगा जो है।
तो मैंने एक चीज़ बड़ी उसमें मज़ेदार देखी, वो ये थी कि मैं ये तलाशता रहा कि भाई अच्छा वो बहुत बड़े ओमिशन और कमीशन वाले मामले थे, मतलब उसमें राज्य ने वो सब किया था जो राज्य को नहीं करना चाहिए था, और राज्य ने वो सब नहीं किया था जो राज्य को करना चाहिए था। <clears throat> राज्य से मेरा मतलब पुलिस, क्योंकि राज्य का सबसे दृश्यमान अंग जो है, सबसे विजिबल ऑर्गन तो पुलिस है, जो कम्युनल वायलेंस सिचुएशन पे सड़क पे दिखाई देता है आपको एक सिपाही, वही राज्य है। तो उसके इन तमाम कमीशन और ओमिशन के बावजूद, उसके कुकृत्यों और उसके अपनी ड्यूटी ना निभाने के बावजूद, मैंने पाया कि दंडित अफसरों की संख्या या दंडित अलग अलग रैंक के पुलिसकर्मियों की संख्या लगभग शून्य थी, नगण्य थी। जैसे उन्नीस सौ चौरासी में मैं देख के दंग रह गया कि दिल्ली पुलिस में सिपाही से लेकर के और आईपीएस अफसरों तक जो दंगे को रोकने में जो असफल हुए थे, वो लगभग वो सारी तरक्कियाँ पाते हुए और रिटायर हुए जो सर्विस में घुसते समय उन्होंने जिसकी अपेक्षा की होगी। <coughs> एक सिपाही ने सर्विस में घुसते समय सोचा होगा कि वो सब इंस्पेक्टर या इंस्पेक्टर हो सकता है, एक आईपीएस अफसर ने सोचा था कि वो डीजी रैंक तक चला जाएगा। तो लगभग सब अपनी सारी जो कैरियर प्रोग्रेशन था, जो तरक्कियाँ थी अपने कैरियर की, वो सब हासिल करते हुए रिटायर हुए। <coughs> भागलपुर में जो एट्टी नाइन या एटी एट एटी नाइन का दंगा था जिसमें कई सौ मुसलमानों को कुछ दिनों के अंदर मारा गया था, उसमें मैंने पाया कि सिर्फ एक एएसआई को सज़ा मिली थी, है ना, एक एएसआई उसमें दंडित हुआ था, जहाँ तक मेरी स्मृति काम कर रही है। तो ये तो हमें कहीं ना कहीं इसके बारे में सोचना पड़ेगा। पुलिस की जो टॉप लीडरशिप है, जो पॉलिटिकल लीडरशिप जनता के प्रति जिम्मेदार है, उसको ये सोचना पड़ेगा कि पुलिस एक्ट में, आईपीसी में, सीआरपीसी में कहीं ना कहीं हमको इनबिल्ट प्राविधान करना पड़ेगा कि भाई अगर कोई अपना काम इस तरह से नहीं करेगा जो जिस तरह से कानून उसकी अपेक्षा करता है, या वो सब कर देगा जिसकी कानून अपेक्षा नहीं करता, तो वो व्यक्ति दंडित होगा, किसी भी रैंक का होगा, वो दंड से बचेगा नहीं।
NewsClick से बात करने के लिए राय सर आपका शुक्रिया। आपका शुक्रिया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल पे। धन्यवाद।